Hello friends, आज की वीडियो में देखने वाले हैं एक और महत्वपूर्ण जानकारी जो कि है Nanaji Deshmukh veterinary science university Jabalpur से सब संबंधित। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेटनरी डिप्लोमा की। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि MP में अभी वेटनरी डिग्री और डिप्लोमा में एडमिशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, ना ही इनके अभी ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, लेकिन जल्द ही इनके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भरना स्टार्ट हो जाएंगे। इसकी जानकारी आपको चैनल के माध्यम से मिल जाएगी, तो आप चैनल सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो वेटनरी डिप्लोमा पर रहने वाली है। वीडियो में हम बात करेंगे कि MP में कुल कितने वेटनरी डिप्लोमा के College हैं, कॉलेजों में सीटों की संख्या कितनी है, फ्री सीट पेमेंट सीट की का वर्गीकरण भी हम देखने वाले हैं कि फ्री सीट आपको कितनी मिलेंगी, पेमेंट सीट कितनी मिलेंगी, सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे यहाँ पे कॉलेज के नाम लिखे हुए हैं। पाँच College हैं MP में वेटनरी डिप्लोमा के लिए, और यहाँ पे स्थानों की संख्या मतलब सीट्स की संख्या यहाँ पे लिखी हुई है कि किस College में कितनी सीट हैं। जैसे बात करेंगे वेटनरी पॉलिटेक्निक जबलपुर की तो चौंसठ सीटें यहाँ पे हैं। वेटनरी पॉलिटेक्निक महू College की तो चौंसठ सीटें यहाँ पे हैं। वेटनरी पॉलिटेक्निक रीवा की तो तिरसठ सीटें यहाँ पे हैं, और वेटनरी पॉलिटेक्निक भोपाल की तो यहाँ पे बासठ सीटें हैं। बात करेंगे वेटनरी पॉलिटेक्निक मुरैना College की तो बासठ सीटें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। इस प्रकार MP में कुल तीन सौ पंद्रह वेटनरी डिप्लोमा के लिए सीटें हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो एडमिशन ब्रोशर है ये दो हज़ार बीस का है, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं Dahet 2020 का ये रूल बुक में यहाँ पे आपको पढ़ के बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, सीट्स में परिवर्तन हो सकता है दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए, ये लास्ट ईयर का हम लोग देख रहे हैं। अगर सीटों में कोई बदलाव होता है तो इसकी जानकारी भी आपको चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो चलिए अब हम आगे की जानकारी देख लेते हैं कि यहाँ पे फ्री सीट और पेमेंट सीट में क्या कितना अंतर है। तो पहले हम देखेंगे फ्री सीट का आवंटन एवं आरक्षण। ये फ्री सीट्स मैं आपको बता रहा हूँ कि किस College में किस कैटेगरी के लिए कितनी फ्री सीट है। ये यहाँ पे फ्री सीट का विवरण दिया, दिया हुआ है। ये है फ्रेंड्स सामान्य के लिए, मतलब ओपन है, मेल भी है फीमेल भी है, और ये इस साइड जो दिया हुआ है ये केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए है। तो चलिए वेटनरी पॉलिटेक्निक जबलपुर की बात कर लेते हैं। जनरल के जितने भी कैंडिडेट हैं तो सोलह सीटें यहाँ पे फ्री सीट आपको मिलेंगी जबलपुर College में, और पाँच फ्री सीट मिलेंगी एससी कैटेगरी के कैंडिडेट को, छः सीट मिलेंगी एसटी के को, और पाँच सीट मिलेंगी पिछड़ा वर्ग को। इस प्रकार जो कुल बत्तीस सीटें हैं ये फ्री सीट हैं, ओपन है फ्रेंड्स। ये बत्तीस सीट पे फीमेल भी आ सकते हैं और मेल भी आ सकते हैं। वहीं जबलपुर College में फीमेल की बात करें तो जनरल में आठ सीटें हैं, एससी में तीन सीटें हैं, एसटी में तीन सीटें हैं, ओबीसी में दो सीटें हैं। इस प्रकार कुल महिला सीटें सोलह हैं। फ्री सीट की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स अभी हम। वहीं बात करेंगे वेटनरी पॉलिटेक्निक महू की तो सोलह हैं अनरिजर्व, एससी की छः, एसटी की छः, ओबीसी की पाँच, इस प्रकार तैंतीस सीटें कुल फ्री सीट हैं ओपन वेटनरी पॉलिटेक्निक महू में। और साथ ही पंद्रह सीटें हैं महिलाओं के लिए आरक्षित यहाँ पे वेटनरी पॉलिटेक्निक महू में। बात करेंगे वेटनरी पॉलिटेक्निक रीवा की, सत्रह पोस्टें, सत्रह यहाँ पे सीटें हैं अनारक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए, छः है एस टी एस सी के लिए, सात है एस टी के लिए, चार है ओबीसी के लिए। इस प्रकार चौंतीस फ्री सीट है और चौदह हैं यहाँ पे फ्री सीट महिलाओं के लिए और साथ ही फ्रेंड्स ये ई डब्ल्यू एस के कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे फ्री सीटों का विवरण दिया हुआ है। दो दो सीटें लगभग हर College में हैं, तीन सीटें हैं भोपाल में। तो चलिए अब हम भोपाल का और देख लेते हैं, भोपाल में कुल कितनी सीटें हैं। सत्रह सीटें हैं अनरिजर्व, पाँच सीटें हैं एससी के लिए और एसटी के लिए है सात सीटें, ओबीसी के लिए पाँच सीटें हैं यहाँ पे और चौंतीस सीटें हैं टोटल यहाँ पे फ्री सीट हैं ओपन। बाकी महिलाओं का देखें तो चौदह सीटें यहाँ पे आपको फ्री सीट मिल जाएंगी वेटनरी पॉलिटेक्निक भोपाल में। अब हम बात करेंगे वेटनरी पॉलिटेक्निक मुरैना की, तो सत्रह सीटें हैं अनरिजर्व, पाँच हैं एससी, आठ हैं एसटी, पाँच हैं ओबीसी, तो पैंतीस सीटें यहाँ पे फ्री हैं ओपन कैंडिडेट के लिए और तीन सीटें हैं यहाँ पर फी ई डब्ल्यू एस के लिए और तेरह सीट हैं फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए आरक्षित। तो यही था फ्री सीट का विवरण। इस प्रकार आप देख सकते हैं एक सौ अड़सठ कुल सीटें तीन सौ पंद्रह में से ओपन है जो फ्री सीट है और बाकी फीमेल के लिए हैं बारह सीट यानी बहत्तर सीट फ्रेंड्स यहाँ पे फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आरक्षित हैं। अब हम पेमेंट सीट का भी आवंटन और आरक्षण देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं जबलपुर में जनरल वालों के लिए पाँच सीट पेमेंट सीट है, एससी के लिए दो हैं, एसटी के लिए एक है और ओबीसी के लिए एक है। इस प्रकार नौ सीटें पेमेंट सीट हैं। वेटनरी पॉलिटेक्निक महू में नौ सीटें हैं, वेटनरी पॉलिटेक्निक रीवा में आठ सीटें हैं, वेटनरी पॉलिटेक्निक भोपाल में आठ सीटें हैं और वेटनरी पॉलिटेक्निक मुरैना में आठ सीटें हैं। पेमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पर आप आरक्षण देख सकते हैं किस कौन सी सीट किस कैटेगरी के लिए आरक्षित है। यहाँ पर ऊपर श्रेणी दी हुई है और यहाँ पर सीटों की संख्या दी हुई है। वहीं फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो आप देख सकते हैं कुल महिला सीटें चार चार तीन तीन यहाँ पे इस प्रकार से हैं। इस प्रकार अठारह सीटें तीन सौ पंद्रह में से फ्रेंड्स अठारह सीटें फीमेल कैंडिडेट के लिए पेमेंट सीट्स की यहाँ पे उपलब्धता है। ई डब्ल्यू एस के लिए भी एक एक सीट यहाँ पे आरक्षित है। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी। अगर आपको वेटनरी डिप्लोमा से संबंधित और कोई नई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेशन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।